Radhe Radhe फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। ये देखिए, आज हमने ये चार और पाँच नंबर Laddu gopal की ड्रेस बनाई है। देखिए, इसका घेरा भी बहुत प्यारा लग रहा है और बनाने में बहुत इजी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बनाने से पहले जिस किसी ने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हमने इतना घेरा बना करके कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए, और घेरे के हमने यहाँ पर राउंड बनाए हैं। एक यहाँ से स्टार्ट किया था, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात राउंड हमने यहाँ पर घेरे के बनाए हैं। और चोली के लास्ट में यहाँ पर हमारे पच्चीस डबल क्रोशिया होते हैं। तो यहाँ पर हमने चौबीस डबल क्रोशिया यूज़ किए हैं। एक डबल एक डबल क्रोशिया की चेन हमने यहाँ पर स्किप की है। तो ये हमारे चौबीस डबल क्रोशिया में वर्क हुआ है। तो ये आपने घेरा देखिए कहाँ से देखकर बनाना है, मैं आपको बताती हूँ। देखिए आप हमारे चैनल पर जाएंगे, हमारे चैनल पर ये वाली kanha ji की woolen dress, ये वाली ड्रेस है। तो यहाँ पर हमने ये घेरा बताया हुआ है। सेम इसी तरह से यहाँ पर हमने पांच राउंड किए हैं घेरे के, सेम इसी तरह से आपको सात राउंड बनाने हैं। ये देखिए यहाँ पर हमने जो वो ड्रेस दिखाई थी हमने, वहाँ पर हमने एक दो तीन चार पाँच, पाँच राउंड सेम उसी तरह करने जिस तरह हमने वहाँ पर बताया है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर दो स्टार्ट में बनाएंगे, फिर एक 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 बनाएंगे। फिर नेक्स्ट राउंड में हमने दो स्टार्ट में बनाए, एक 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 बनाया। तो इस तरह से बनाना है हमने ये दोनों राउंड। तो बना करके आप कंप्लीट कर लेंगे। देखिए ज्वाइन करेंगे, यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बना लिया। डबल क्रोशिया बनाने के बाद एक चेन लेंगे, चेन लेकर एक दो तीन थर्ड चेन में हम स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। अब यहाँ पर हम एक दो तीन, तीन चेन लेंगे एक डबल क्रोशिया के हाइट की। वो जो हमने ये देखिए, ये जो हमने ड्रेस बनाई है, यहाँ पर ड्रेस में हमने घेरा बनाने के बाद एक सिंगल राउंड लिया था सिंगल क्रोशिया का, लेकिन यहाँ पर हम डबल क्रोशिया का राउंड लेंगे, इसलिए हमने ये तीन चेन लिए हैं। धागा लिया हमने। अब नेक्स्ट में ये जो हमारा नेक्स्ट है यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब नेक्स्ट में बनाएंगे डबल क्रोशिया, अब नेक्स्ट में बनाएंगे डबल क्रोशिया। देखिए डबल क्रोशिया किस तरह से बनाते हैं, क्रोशिया पे एक फंदा है, इस तरह से हम ये दूसरा फंदा लेंगे, चेन में डालेंगे क्रोशिया को, धागा निकालेंगे। अब ये देखिए तीन फंदे हो गए, तीन से दो निकाल देंगे तो उसे एक कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारे डबल क्रोशिया होते हैं। सभी में हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बनाना है, इस तरह से बनाएंगे।
और देखिए एक डबल क्रोशिया यहाँ पर एक चेन ली थी, एक डबल क्रोशिया हम यहाँ पर भी बनाएंगे। अब नेक्स्ट में बनाएंगे, नेक्स्ट में बनाएंगे। तो सभी चेन में हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बना करके ये राउंड कंप्लीट करना है इस तरह से। देखिए सभी में हमने एक एक बार डबल क्रोशिया बना लिया है। राउंड के लास्ट में आ गए हैं यहाँ पर हम। तो यहाँ पर देखिए एक दो तीन, थर्ड चेन में हम स्लिप स्टिच करके ज्वाइन कर लेंगे इसको इनके इस तरह से। अब यहाँ पर हम अपना कलर चेंज करेंगे। तो यहाँ पर हम पिंक कलर लेंगे, आप कोई और कलर भी ले सकते हैं। देखिए इस तरह से नॉट बना ली हमने पहले, यहाँ से निकालेंगे हम और एक चेन ले लेंगे। ये हमारा धागा जॉइन हो गया और इस वाइट कलर के धागे को टाइट कर लेंगे हम। और यहाँ पर ही जहाँ पर हमने ज्वाइन किया है यहाँ पर ही एक बार और क्रोशिया को डालेंगे, इस तरह से धागा निकालेंगे हम और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये हमारा पहला सिंगल क्रोशिया हो गया। अब यहाँ पर एक दो तीन, तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेने के बाद वाइट कलर के धागे को हम यहीं छोड़ देंगे और ये जो पिंक कलर का धागा है इसको साथ में रखेंगे। और यहाँ पर ये पहला स्किप करेंगे, ये जो दूसरा है यहाँ पर से क्रोशिया को डालेंगे, इस तरह से निकालेंगे। यहाँ पर ये हमारे दो फंदे हो गए। एक बार और यहाँ पर डालेंगे हम, इस तरह से निकालेंगे। ये देखिए तीन फंदे हो गए। एक बार ये जो हमारा सिंगल क्रोशिया है यहाँ पर से निकालेंगे हम। ये देखिए चार हो गए। अब एक बार यहाँ पर जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था नीचे थर्ड चेन में, यहाँ पर से निकालेंगे इस तरह से। ये देखिए पाँच हो गए। एक बार हम नेक्स्ट में से निकालेंगे, ये जो नेक्स्ट डबल क्रोशिया है इसकी चेन में से निकालेंगे यहाँ पर से हम इस तरह से। तो ये देखिए हमारे क्रोशिया में अब एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन, छः चेन है तो छः चेन को हम एक साथ निकाल देंगे इस तरह से और यहाँ पर लॉक कर लेंगे। लॉक कर लिया। उसके बाद में हमने एक चेन और लेनी है। एक चेन और लेकर यहाँ पर से हम निकालेंगे। देखिए जो हमने चेन ली थी यहाँ पर से लेंगे हम एक बार इस तरह से। अब ये जो हमने लॉक किया था और ये धागा जा रहा है, देखिए यहाँ पर ये धागा है तो यहाँ पर से निकालेंगे हम एक बार। ये तीन हो गए और एक हम यहाँ से लेंगे।
ये चार हो गए और एक हम यहाँ से लेंगे, ये पाँच हो गए, एक हम नेक्स्ट में से लेंगे, ये छः हो गए। तो छः हमारे पास, देखिए क्रोशिया में छः फंदे हैं, छः फंदों को हम एक साथ निकाल देंगे इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर हम लॉक कर लेंगे और एक चेन लेंगे, इस तरह से बनाएंगे हम यहाँ पर। फिर से देख लीजिए एक बार, देखिए ये हमारी ये दो चेन है, तो फर्स्ट चेन को नहीं सेकंड वाली चेन में हम डालेंगे क्रोशिया को, इस तरह से निकालेंगे। और एक देखिए यहाँ पर एक धागा होता है, ये देखिए यहाँ पर, तो ये हम धागे में से निकालेंगे हम। ये तीन हो गए हमारे क्रोशिया में, तीन फंदे हैं। अब देखिए यहाँ पर एक, एक धागा हम ये वाला लेंगे, ये देखिए चार हो गए। अब एक हम यहाँ पर से बनाएंगे जहाँ पर से हमने अभी बनाया था, ये देखिए यहाँ पर से ये जो हमारा होल है यहाँ पर बना हुआ है, यहाँ पर से एक बार निकालेंगे हम इस तरह से। तो ये देखेंगे पाँच हो गए। अब एक बार हम नेक्स्ट में से निकालेंगे, ये छः हो गए। अब छः ये हमारे क्रोशिया में छः फंदे हैं, तो छः को हम एक साथ निकाल देंगे इस तरह से और यहाँ पर लॉक कर लेंगे और एक चेन लेंगे। फिर से हम इसी तरह से बनाएंगे, इस तरह से लेंगे, एक बार निकाला है, ये दो हो गए हमारे पास, एक इसको उठाएंगे हम, ये तीन हो गए, एक यहाँ से निकालेंगे, ये चार हो गए, एक नेक्स्ट में से निकालेंगे हम, पाँच हो गए। अब पांचों को एक साथ निकाल देंगे इस तरह से, एक और दो, दो चेन लेंगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम ये राउंड अपना कंप्लीट कर लेंगे। तो ये राउंड कंप्लीट करने के बाद में फिर आपको दिखाते हैं। देखिए इस तरह से बनाते हुए ये राउंड के लास्ट में आ गए हैं। देखिए लास्ट में भी हमने बना लिया, उसके बाद एक चेन ली, लॉक करने के लिए चेन बना ली हमने। अब यहाँ पर देखेंगे आप तो यहाँ पर हमने चेन ली थी एक दो तीन, तो थर्ड चेन में यहाँ पर हम इस तरह से स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। तो अब हम यहाँ पर एक और दो, दो चेन लेकर देखिए पीछे की तरफ आप देखेंगे तो पहले मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरफ एक देखेंगे आप तो यहाँ पर आप देखिए सेंटर में देखेंगे तो इस तरह से ये चेन्स हैं, ये देखिए यहाँ पर ये चेन्स हैं, ये देखिए यहाँ पर ये, तो यहाँ पर हमें वर्क करना है बीच में। ये देखिए ये चेन है, ये देखिए ये इस तरह से, तो यहाँ पर हम वर्क करेंगे। तो यहाँ पर हमने ये दो चेन ली और दो चेन लेकर पीछे की तरफ ये जो हमारा फर्स्ट है यहाँ पर ही हम इसको ज्वाइन करेंगे। देखिए यहाँ पर यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से निकाल करके और सिंगल क्रोशिया बना देंगे। उसके बाद में हम एक, दो, तीन तीन चेन लेंगे। तीन चेन लेने के बाद में ये वाला हम स्किप करेंगे, नेक्स्ट को उठा करके यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना देंगे इस तरह से। फिर से एक, दो, तीन तीन चेन लेंगे और देखिए वाला स्किप करेंगे। अब नेक्स्ट को उठा करके हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। इस तरह से इसको उठाएँगे और सिंगल क्रोशिया बना देंगे। फिर से एक, दो, तीन तीन चेन लेंगे, ये वाला स्किप करेंगे, इसको उठाकर सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। फिर से एक, दो, तीन तीन चेन लेंगे और देखिए यहाँ पे इसको स्किप करेंगे, यहाँ पर इसको उठा करके सिंगल क्रोशिया बना देंगे। तो इस तरह से बनाते हुए ये राउंड हम कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए राउंड के लास्ट में आ गए हैं हम। यहाँ पर ये हमने तीन चेन बना ली और तीन चेन बनाकर ये जो हमारे पहला सिंगल क्रोशिया है यहाँ पर हम इस तरह से स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। और यहाँ पर अब अपना ये वाइट कलर लगाएंगे हम। ये जो हमने वाइट कलर यहाँ पर छोड़ा था और पिंक कलर को यहीं पर छोड़ देंगे। इस तरह से निकाला हमने, पिंक कलर को टाइट कर लेंगे और यहाँ पर हम जो फर्स्ट लूप है हमारा, ये देखिए जो फर्स्ट लूप है हमारा, यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे इस तरह से। फिर धागा लिया हमने, अब नेक्स्ट लूप में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर क्रोशिया को डालेंगे, इस तरह से निकालेंगे, यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे हम। ये एक बना लिया हमने, ये दो, ये तीन, चार, पाँच और छः। छः हमने डबल क्रोशिया बना लिए। अब नेक्स्ट लूप में हम सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइन कर लेंगे। फिर नेक्स्ट लूप में हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः हमने डबल क्रोशिया बनाए और यहाँ पर हम नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया के साथ ज्वाइन कर लेंगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। एक लूप में हम ज्वाइन करेंगे और एक लूप में हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। आप यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया भी बना सकते हैं। तो इस तरह से बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट करेंगे हम।
तो देखिए राउंड के लास्ट में आ गए हैं। यहाँ पर हमने छः डबल क्रोशिया बना लिए। अब हम यहाँ पर ये जो हमारा फर्स्ट सिंगल क्रोशिया है इसकी चेन में हम इस तरह से स्लिप स्टिच कर देंगे और एक चेन लेकर यहाँ पर धागे को कट कर लेंगे। अब देखिए पिंक कलर से हम अपना वर्क स्टार्ट करेंगे। तो ये जो हमारा फर्स्ट डबल क्रोशिया है इसकी चेन में हम यहाँ पर इस तरह से क्रोशिया को डालेंगे और एक चेन बनाकर यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे फिर से। देखिए इस तरह से फिर एक चेन लेंगे, एक चेन लेकर नेक्स्ट होल में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ये चेन ली हमने, फिर नेक्स्ट होल में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, चेन लेंगे, फिर नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब हमने यहाँ पर चेन नहीं लेनी है, बीच में हमने सभी के ऊपर एक चेन ली, सिंगल क्रोशिया बनाया, एक चेन ली, लास्ट। अब हम यहाँ पर चेन नहीं लेंगे। ये देखिए ये सिंगल क्रोशिया है हमारा, ये सिंगल क्रोशिया उठाएंगे हम। ये सिंगल क्रोशिया की हमारी चेन है ये वाली, तो यहाँ पर नहीं बनाएंगे हम। सिंगल क्रोशिया के ये दो लूप होते हैं, देखिए यहाँ पर ये दोनों लूप उठाएंगे इस तरह से और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। फिर से देख लीजिए ये हमारा सिंगल क्रोशिया है, तो यहाँ पर नहीं बनाएंगे हम। ये देखिए यहाँ पर से हम बनाएंगे इस तरह से। ये दो लूप होते हैं, देखिए एक ये रहा लूप और एक लूप ये, ये दो लूप होते हैं। और पीछे हमारा ये देखिए क्रोशिया नहीं दिख रहा ना, तो पीछे हमारा ये धागा नहीं आएगा। यहाँ पर ही हम उठा करके इस तरह से सिंगल क्रोशिया बना देंगे। अब यहाँ पर फिर से हम चेन नहीं लेंगे। ये जो हमारा पहला डबल क्रोशिया है इसकी चेन में हम बनाएंगे सिंगल क्रोशिया, फिर एक चेन लेंगे। अब नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन, फिर नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन लेंगे, नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन लेंगे, नेक्स्ट में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम चेन नहीं लेंगे। अब ये जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था इसके ये दोनों लूप उठाएंगे, एक लूप ये और एक ये, दोनों लूप उठा करके हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। जो फर्स्ट डबल क्रोशिया है यहाँ पर बनाएंगे, लेकिन हम यहाँ पर अब चेन नहीं लेंगे। ये जो फर्स्ट डबल क्रोशिया है यहाँ बनाने के बाद अब चेन लेंगे हम। तो इस तरह से बनाते हुए हम राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से आएगा ये। तो बनाते हुए राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए यहाँ पर राउंड के लास्ट में आ गए हैं बनाते हुए हम। यहाँ पर बना लिया हमने सिंगल, ये जो फर्स्ट, ये जो लास्ट हमारा ये डबल क्रोशिया है इसकी चेन में भी सिंगल क्रोशिया बना लिया हमने। अब यहाँ पर हमने चेन नहीं लेनी है। ये हम, ये जो सिंगल क्रोशिया है इसकी दोनों लूप उठाएंगे, देखिए एक और एक ये दो, दोनों लूप उठाएंगे और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। अब यहाँ पर भी हम चेन नहीं लेंगे। ये जो हमने पहला डबल क्रोशिया है यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया था, इसकी चेन को लेकर हम इस तरह से स्लिप स्टिच करके और एक चेन लेकर यहाँ पर धागे को कट कर लेंगे।
तो ये देखिए इस तरह से ही हमारी ड्रेस बनकर आई है। देखने में बहुत प्यारी है और बनाने में बहुत इजी है। इसका डायमीटर देख लेते हैं। इसका डायमीटर हम देखेंगे यहाँ से, और ये देखिए इसका डायमीटर ये बारह इंच आ रहा है। तो चार और पाँच के लिए इतना काफ़ी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को हमारे समझाने का तरीका पसंद आया होगा। तो वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.